इंडिया में अगर ईवी टू व्हीलर की बात की जाए कि कौन सी कंपनी नंबर वन की पोजीशन पे है तो अभी ये बोल पाना कठिन होगा, क्योंकि हर महीने कोई ना कोई दूसरी कंपनी नंबर वन की पोजीशन पे आ जाती है, या फिर हम ये कह लें कि बदलाव देखने को मिल जाता है। माहौल की बात की जाए तो ओला ने ज़बरदस्त माहौल इंडिया में पीछे बना रखा था, लेकिन क्या है कि अभी उनका क्रेज धीमे धीमे कम होने लगा है। वीडियो में हम लास्ट में ये भी बात करेंगे क्यों कम हो रहा है, लेकिन क्या है मुद्दे की बात कि क्यों कंपनियां नंबर वन की पोजीशन पे आ रही हैं या कौन सी कंपनी नंबर वन की पोजीशन पे आ रही है। देखिए, इंडिया में एक बहुत बड़ा चैलेंज है सप्लाई को लेके, प्रोडक्शन को लेके। तो जो कंपनी अच्छे से प्रोडक्शन कर रही है और सप्लाई कर ले जा रही है, वही नंबर वन की पोजीशन पे पहुंच जा रही है। इंडिया में ईवी टू व्हीलर की डिमांड में कोई भी कमी नहीं है, लगातार डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। लेकिन क्या है कि जो अच्छे से सप्लाई कर ले जा रहे हैं वही नंबर वन की पोजीशन पे आ जा रहे हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा। देखिए क्या है कि ओला ने इंडिया में माहौल तो बहुत अच्छा बनाया, लेकिन क्या है कि अभी उनकी सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पा रही। आज के टाइम पे भी लोग काफी ज्यादा ऑनलाइन कंप्लेन कर रहे हैं, लगातार ट्वीट कर रहे हैं कि भैया मेरी स्कूटर कब मुझे डिलीवर हो जाएगी, और काफी पुरानी डिलीवरीज अभी भी बाकी है और नई बुकिंग उनको मिल रही है। तो ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि ओला की स्कूटर की डिमांड नहीं है इंडियन मार्केट में, क्योंकि नेगेटिव पब्लिसिटी खूब हुई है ओला की, लेकिन क्या है कि उसके बावजूद इनकी सेल में कोई कमी नहीं आई है। कमी आई है तो वो है प्रोडक्शन की, और पीछे आ, कुछ दिन के लिए कंपनी ने प्रोडक्शन अपना रोक भी दिया था, क्योंकि बताया जा रहा था ईयरली मेंटेनेंस की वजह से यहाँ पर प्रोडक्शन रुका हुआ है। अब मुद्दे की बात आती है कि भैया इंडिया में नंबर वन की पोजीशन पे कौन रहा है July 2022 में। तो देखिए हीरो इलेक्ट्रिक रहा है नंबर वन की पोजीशन पे। साइलेंटली हीरो इलेक्ट्रिक भी आ गया है नंबर वन की पोजीशन पे, जो कि इससे पहले यानी जून के मंथ में वो फर्स्ट पोजीशन पे नहीं था, ओकिनावा इंडिया में फर्स्ट पोजीशन पे थी। हीरो इलेक्ट्रिक ने अच्छे से सप्लाई किया तो इसलिए नंबर वन की पोजीशन पे आ गया और 8,953 यूनिट इंडिया में सेल किया। तो यहाँ पर क्या है कि इसको अगर मंथ वाइज देखा जाए तो लगभग 38% की यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिली है। वहीं अगर मैं सेकंड पोजीशन की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में ओकिनावा जो कि पिछले महीने नंबर वन की पोजीशन पे था, July 2022 में नंबर सेकंड की पोजीशन पे रहा है। और लगभग मैं अगर यहाँ इसकी मैं बात करूँ तो 16% की ग्रोथ इसको भी देखने को मिली है और इंडिया में सेल रही है 8093 यूनिट्स की। वही दोस्तों थर्ड पोजीशन पे आ जाती है एम्पियर। जैसे मैंने कि आपको बताया कि है क्या कि कोई भी कंपनी हो, लेकिन क्या है कि जिसकी सप्लाई ज्यादा इंडिया में अच्छी है उसकी सेल यहाँ पर लगातार बढ़ती हुई देखी गई है और एम्पियर थर्ड पोजीशन पे रही है। तो इसकी सेल रही है इंडिया में 6313 यूनिट की। और इसके अलावा क्या है कि इसको तीन परसेंट का लॉस का सामना करना पड़ा है, यानी जून के मुकाबले लगभग तीन परसेंट की सेल यहाँ पर इसकी घट गई है। और वहीं फोर्थ पोजीशन की अगर मैं बात करूं तो टीवीएस मोटर कंपनी आ जाती है। अब मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा कि ये जितनी भी ऊपर मैंने तीनों कंपनियां बताई, इनके पास में कई सारे व्हीकल देखने को मिल जाते हैं, यानी अलग-अलग वेरिएंट्स आ जाते हैं, जिसमें क्या लो स्पीड हाई स्पीड वाले स्कूटर्स आ जाते हैं। लेकिन टीवीएस मोटर कंपनी के पास में अभी सिर्फ आई क्यूब है, आई क्यूब के साथ में इंडिया में बिजनेस कर रही है।
और यहाँ पर क्या है कि 4256 यूनिट ओवरऑल सेल हुए हैं। तो यहाँ पर क्या है कि टीवीएस के साथ में भी वही चीज़ है कि अगर वो प्रॉपर मार्केट में सप्लाई करे तो यहाँ उसकी सेल भी बढ़ सकती है। ग्रोथ की बात करूँ तो 119 परसेंट की टीवीएस मोटर कंपनी को भी ग्रोथ मिली है, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ी हो जाती है। वहीं इसके बाद क्या है कि फिफ्थ पोजीशन पे आ जाती है ओला इलेक्ट्रिक, जो कि मैंने बताया कि ओला का इंडिया में अच्छा खासा माहौल बना हुआ था, लेकिन क्या है कि इनकी प्रॉपर सप्लाई नहीं हो पाई, जिसकी वजह से क्या है ये खिसक के फिफ्थ पोजीशन पे इंडिया में पहुंच गए हैं। तो अगर मैं सेल की बात करूं तो 3856 यूनिट इनके सेल हुए हैं और इनका लगभग 35 परसेंट का डिग्रोथ का सामना करना पड़ा है, जो कि एक बड़े फिगर हम यहाँ पर कह सकते हैं 35 परसेंट। इसके बाद दोस्तों आ जाती है बजाज ऑटो। अब बजाज ऑटो क्या है कि ये भी अभी लिमिटेड सिटीज में है और अभी धीमे धीमे करके सप्लाई कर रहे हैं। इनके पास में चेतक ही आता है क्योंकि सिंगल स्कूटर है, अभी लिमिटेड सिटीज में ये अवेलेबल है। अच्छी खासी सेल देखने को मिली है, 2425 यूनिट इंडिया में July 2022 में सेल हुए हैं, तो लगभग 35 परसेंट की इनको भी ग्रोथ का सामना करना पड़ा है। इसके बाद दोस्तों रिवोल्ट आ जाता है, एथर है और बीइंग इंडिया है और इसके बाद ओकाया ईवी आ जाते हैं, तो ये बाकी कंपनीज आ जाती हैं। लेकिन क्या है कि जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया ना कि ओला अभी क्या है कि वो अब आर एन डी पे फोकस कर रहे हैं। पहले था कि उनको सिर्फ सप्लाई करनी थी, लेकिन क्या है जब से प्रॉब्लम सामने आई है लगातार किस, कुछ ना कुछ स्कूटर में लगातार प्रॉब्लम्स आ रही है, तो कंपनी ने अभी आर एन डी पे भी पहले से ज़्यादा फोकस करना शुरू कर दिया और सप्लाई जो है वो थोड़ा सा धीमे कर दिया है, ताकि क्या है कि वो और भी अपने स्कूटर को अच्छे से तैयार कर सके और लोगों को प्रॉपर सप्लाई फिर दे सके। सो अब दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद होगा, अगर वीडियो पसंद है वीडियो को कर सकते हैं लाइक और चैनल पर पहली बार है चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। आप हमें इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, motorbuddy हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।